नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel में। किसान मित्रों, हाजिर हूं मैं एक बार फिर लहसुन की तेज़ी मंदी रिपोर्ट को लेकर कि आने वाले समय में हमें लहसुन के बाज़ार भाव क्या देखने को मिलेंगे, क्या एक बार फिर तेज़ी आ सकती है या ये फिर जो मंदी का दौर चल रहा है यह जारी रहेगा, और कितनी मात्रा में अभी भारत से निर्यात होना बाकी बचा है और कितना निर्यात हो चुका है, और ये जो हमें ऐतिहासिक भाव देखने को मिल रहा है ये किन कारणों की वजह से इतना भाव हमें देखने को मिल रहा है जो कि एक विश्व रिकॉर्ड बन चुका है। इतना भाव हमें अभी तक कभी भी लहसुन का देखने को नहीं मिला है। और उसके साथ साथ किसान भाइयों, आप यह भूलकर भी गलती मत करो जो आप कर रहे हैं, और इस गलती की वजह से ही अभी जो बाज़ार भाव में हमें एक गिरावट देखने को मिली है। जो माल बीस हज़ार, बाईस हज़ार, पच्चीस हज़ार रुपये तक बिक रहे थे, वह माल कल सात से आठ हज़ार रुपये टूट गए हैं। जो बीस हज़ार बिक रहा था वो माल तेरह चौदह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से कल बिका है। तो उस जो ये गिरावट आई है, ये गिरावट का कारण क्या है? तो ये गलती आप मत कीजिए क्योंकि इसमें नुकसान आपका ही है। तो मैं विस्तार से आपको आगे समझाऊंगा कि आगे भाव क्या रहने वाला है, किन महीने में हमें तेज़ी देखने को मिलेगी और कितनी मात्रा में अभी और निर्यात होना बाकी है। तो ये सभी बातें जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहिए, तभी आपको सही और सटीक जानकारी मिलेगी। और जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी प्रकार की महत्वपूर्ण न्यूज़ पाने के लिए। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं कि कल ये जो बाज़ार भाव में हमें गिरावट देखने को मिली उसका मुख्य कारण क्या है। तो किसान भाइयों, इसका मुख्य कारण यह है कि कच्चे माल का बाज़ार में आना। कच्चे लहसुन हमारे किसान भाई उखाड़ कर मंडी में ला रहे हैं, उस वजह से बाज़ार भाव हमें कम देखने को मिला और सबसे ज़्यादा गिरावट हमें कल देखने को मिली, जो कि सात से आठ हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से गिरावट हम यहाँ दर्ज की गई। जो माल बीस हज़ार बाईस हज़ार पर बिक रहे थे चार दिन पहले, वह तेरह चौदह हज़ार पर ही सिमट कर रह गए। और इन कच्चे मालों की वजह से ही कल पक्के मालों की भी लेवाली हमें कम देखने को मिली। जो बेहतरीन क्वालिटी के माल थे, जो पच्चीस हज़ार सत्ताईस हज़ार तक बिक रहे थे, वो पंद्रह सोलह हज़ार पर ही सिमट कर रह गए। तो किसान भाइयों, कच्चा माल आप मंडी में मत लाइए। कच्चे माल अगर जो आप मंडी में लाते हैं तो बाज़ार भाव और भी आगे टूट सकता है और आपका ही इसमें नुकसान है, आपको एक अच्छा भाव नहीं मिलेगा। तो माल पका हुआ ही मार्केट में लाइए, भाव क्या है कि थोड़ा सा गिरेगा, लेकिन अगर जो आप कच्चा माल लाएंगे तो बाज़ार भाव ज़्यादा टूटने के आसार हमें दिखेंगे। और अब बात करते हैं किसान भाइयों आवक की, तो आवक अभी दिन पे दिन बढ़ते जा रही हैं। अभी कल तो जैसे कि कुछ बासी माल भी छूट गया था, पूरी तरह से मंडी नीलाम नहीं हुई थी।
और बाहर भी बहुत ज़्यादा लंबी मात्रा में लाइन लगी हुई है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि आने वाले समय में लहसुन के बाज़ार भाव हमें क्या देखने को मिलेगी। क्या एक बार फिर हमें तेज़ी देखने को मिलेगी या इसी तरह मंदी का दौर आगे भी जारी रहेगा? तो मैं आपको विस्तार से समझाता हूँ। थोड़ा सा वीडियो ज़रूर लंबा होगा, लेकिन जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, अगर जो आपने उसको समझ लिया तो आप डिसीजन ले पाएंगे कि आपको लहसुन को स्टॉक करके रखना है या उसे बाज़ार में अभी बेचने में आपका फ़ायदा है। तो जो अभी रिपोर्ट निकल कर आ रही है उसके माध्यम से मैं आपको समझाता हूँ कि जो विश्व में सबसे ज़्यादा लहसुन का जो उत्पादन करता है वह नंबर वन पर आता है चाइना, और दूसरे नंबर पर हमारा भारत आता है, जो कि सबसे ज़्यादा निर्यात भी करता है चाइना। जो दूसरे जो निर्यातक आयातक देश हैं उन देशों को चाइना सबसे ज़्यादा अभी तक सप्लाई करता आ रहा है। सिर्फ हम तीस प्रतिशत सप्लाई करते हैं, बाकी सत्तर प्रतिशत चाइना दूसरे देशों को लहसुन निर्यात करता है। लेकिन अभी वर्तमान में डेढ़ साल से यानी कि पंद्रह सोलह महीने से उसने निर्यात में कटौती की है। जो दूसरे देशों को निर्यात करता था उसमें उसने प्रतिबंध लगा दिया है। अब उसका क्या कारण है, या तो फिर वह जो दूसरे देश है वह चाइना से लहसुन नहीं खरीदना चाहते हैं या उसके यहाँ उत्पादन कम हुआ है। लेकिन यह भारत के लिए बहुत ही अच्छी खबर है और यह हमारी सरकार ने मौका नहीं गंवाया। जैसे ही दूसरे देशों ने भारत की तरफ रुख किया, भारत ने तत्काल एग्रीमेंट कर लिया और अभी जो भारत से दूसरे देशों में निर्यात होना है वह एक लाख मीट्रिक टन का निर्यात था, जो कि दो साल में पूरा करना था। तो अभी छः महीने में सत्तावन हज़ार तीन सौ छियालीस टन भारत से निर्यात लहसुन हो चुका है और अभी तैंतीस हज़ार मीट्रिक टन भारत से लहसुन निर्यात होना बाकी है। तो यह एक बहुत ही अच्छी खबर है किसान भाइयों। हाँ, बाज़ार तो ज़रूर टूटेंगे थोड़े से, जो अभी जैसे जैसे आवकें बढ़ेंगी मंडियों में, बाज़ार में हमें गिरावट देखने को मिलेगी। लेकिन जो एक्सपोर्ट क्वालिटी है, जो अच्छा माल है, उसके बाज़ार भाव हमें आगे भी अच्छे ही देखने को मिलेंगे, उसमें हमें कमी देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन जो मार्च अप्रैल ये जो दो महीने हैं, इन महीने में हमें थोड़ी सी गिरावट देखने को मिलेगी, लेकिन वापस मई जून तक हमें एक अच्छी तेज़ी देखने की उम्मीद है, तेज़ी मिलने की उम्मीद है। तो ये थी किसान भाइयों, आप अपने हिसाब से विवेक से निर्णय लीजिए कि आगे आपको क्या करना है, आपके माल को स्टॉक करके रखना है या उसे मंडी में बेचना है। तो ये आप अपने विवेक से काम लीजिए। मेरा काम था सिर्फ आपको जानकारी देना। जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कीजिए। फिर मिलेंगे एक नए विषय को नई जानकारी को लेकर। जय जवान जय किसान।